नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का फार्मासिस्ट राघव। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर आपके दांत में दर्द रहता है और आप बहुत परेशान रहते हैं अपने दांत के दर्द से, तो इस वीडियो को एंड तक पूरा ज़रूर देखें। आज हम इसमें बात करने वाले हैं ketorol dt tablet के बारे में, जो कि डेंटल्स द्वारा सबसे ज़्यादा यूज़ की जाने वाली टैबलेट है आपके दांत के दर्द के लिए। तो हम इसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करेंगे, लाइक इसके क्या क्या यूजेस हैं, क्या क्या इसके Side effects हैं, क्या क्या प्रिकॉशंस या फिर सावधानी आपको बरतनी चाहिए इसको यूज़ करने से पहले, और किस किस कंडीशन में आपको इसे अवॉइड करना चाहिए, बोले तो नहीं यूज़ करना है। तो वीडियो को एंड तक पूरा ज़रूर देखें, because complete information is very important for medicine. तो चलिए दोस्तों, वीडियो को करते हैं शुरू। तो दोस्तों सबसे पहले बेसिक इन्फॉर्मेशन के बारे में बात कर लेते हैं, ketorol dt tablet होती क्या है। दोस्तों ये डॉक्टर रेड्डी का प्रोडक्ट है या फिर डॉक्टर रेड्डी की मेडिसिन है, जो कि NSAID कैटेगरी में लाई करती है। Non steroidal anti inflammatory drugs इसको बोला जाता है। और अगर हम इसके कंपोजिशन की बात करते हैं तो ये generally ketorolac 10 mg strength के साथ में मार्केट में अवेलेबल होती है। और जिस टैबलेट के बारे में हम बात कर रहे हैं ketorol DT, DT stands for dispersible tablet, मतलब कि ये पानी में बहुत जल्दी घुल जाती है। दोस्तों ये स्पेशल नोट मैं स्टार्टिंग में ही एक डालना चाहता हूँ, अगर आप इसको यूज़ कर रहे हैं तो इसको ध्यान रखें कि पाँच दिन से ज़्यादा आपको इसे यूज़ नहीं करना चाहिए। इसको सेल्फ मेडिकेट तो आपको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। और आज हम यूजेस से पहले बात करने वाले हैं प्रिकॉशंस के बारे में और इसकी क्या-क्या सावधानियां आपको बरतनी चाहिए इसको यूज़ करने से पहले। दोस्तों सबसे पहले नंबर पे आता है, अगर आपको जीआई ब्लीडिंग की दिक्कत है, मतलब तो आपके अगर गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ब्लीडिंग की दिक्कत है तो आपको इसे बिल्कुल यूज़ नहीं करना है। अगर ऐसी कोई दिक्कत होती है तो अपने डॉक्टर को तुरंत बताएं या फिर अपने अगर यूज़ कर रहे हैं तो फार्मासिस्ट को भी पहले बता दें। दूसरे नंबर पे अगर आपको पेप्टिक अल्सर्स की दिक्कत रहती है, मतलब कि अगर आपके पेट में छालों की दिक्कत है तो भी आपको इसे यूज़ नहीं करना है। अगर ऐसी कोई दिक्कत है अगेन आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, उनको इस चीज़ के बारे में अवगत कराएं। पॉइंट नंबर थ्री, या फिर आपको यूरिन रिलेटेड प्रॉब्लम है, जैसे कि किसी किसी को यूरिन में दिक्कत होती है और उनकी मेडिसिन्स चल रही होती हैं, तो उस कंडीशन में भी आपको अपने डॉक्टर से पहले इसके बारे में बात करनी है और उनको अवगत कराना है कि मेरे को यूरिन रिलेटेड प्रॉब्लम ऑलरेडी है और उसकी मेडिसिन्स मैं यूज़ करता हूँ, ताकि डॉक्टर इसका कोई अल्टरनेट यूज़ कर सके। दोस्तों इसके अलावा कोगुलेशन अगर डिसऑर्डर है आपको तो भी आपको अपने डॉक्टर को बताना है और इसे यूज़ नहीं करना है। कोगुलेशन डिसऑर्डर क्या होता है, जैसे कि खून का जो थक्का होता है, खून जमने का जो प्रोसेस होता है, अगर आपका बहुत स्लो है और आपका खून देर में जमता है, बोले तो क्लॉट बहुत देर में बनता है, तो आपको अपने डॉक्टर को इसको ज़रूर बताना चाहिए कि भाई मुझे कोगुलेशन डिसऑर्डर है, तो आप इसको ना यूज़ करके इसका कोई अल्टरनेट यूज़ करें। या फिर अगर आपको कोई हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम है, बोले तो कोई हार्ट सर्जरी हुई है या फिर हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो भी आपको इसे यूज़ नहीं करना चाहिए और अपने डॉक्टर से पहले ही बता देना है और उनसे कंसल्ट करना चाहिए। तो दोस्तों ये थी कुछ सावधानियां और प्रिकॉशंस जो आपको इसे यूज़ करने से पहले हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों अब इसके बाद में बात कर लेते हैं इसके क्या-क्या यूजेस हैं और ये किस-किस चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों जैसा कि हमने स्टार्टिंग में ही बात की थी, ये NSAID कैटेगरी में आता है। तो जनरली जो NSAIDs होते हैं वो एंटी इन्फ्लामेटरी और anti, anti parasitic and pain relieving agent होते हैं। इसका जो सबसे पहला यूज़ है दोस्तों वो मॉडरेट टू सीवियर पेन्स में इसको यूज़ किया जाता है। इसके अलावा अगर आपको मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स होते हैं या फिर हो रहे हैं तो भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं, उसमें भी आपको रिलीफ प्रोवाइड कराता है। बट हमेशा दिमाग में आपको ये रखना है, आपको इसे लॉन्ग टर्म के लिए यूज़ नहीं करना है। तीसरा पॉइंट है दोस्तों, अर्थराइटिस में भी डॉक्टर समटाइम इसको यूज़ करते हैं, बट वो एस ओ एस यूज़ करते हैं। एस ओ एस स्टैंड्स फॉर आपको जब भी पेन होता है सिर्फ आपको तभी इसे लेना है, बोले तो कंटिन्यू नहीं लेना है, जब दर्द हो तभी लेना है, उसी कंडीशन को एस ओ एस बोलते हैं और उसी अर्थराइटिस कंडीशन में इसको यूज़ किया जाता है। बट अगर आप हमारी सलाह मानते हैं तो मैं बिल्कुल अवॉइड करने को कहूँगा, इसकी जगह कोई आप अल्टरनेट ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपको यही यूज़ करना है। और दोस्तों जो सबसे ज़्यादा और सबसे वाइडली इसका यूज़ किया जाता है वो किया जाता है डेंटल पेन्स के लिए। अगर आपके दांतों में दर्द है तो आपका डेंटिस्ट जो है वो इसको ज़रूर यूज़ करते हैं और इससे बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स भी मिलते हैं। तो हर एक डेंटल के प्रिस्क्रिप्शन पे आपको ये ज़्यादातर as a pain relieving agent ज़रूर मिल जाएगा। या फिर इसके अल्टरनेटिवली डॉक्टर्स या फिर डेंटल्स कुछ अदर प्रोडक्ट्स भी यूज़ करते हैं, जैसे कि सिग्नोफ्लेम हो गया, एंजोफ्लेम हो गया, और भी बहुत सारे पेन रिलीविंग एजेंट होते हैं जो कि डेंटल्स यूज़ करते हैं। उनका जो हम डिटेल्ड रिव्यू करेंगे वो नेक्स्ट सेपरेट वीडियो में करेंगे। आज हम बात करने वाले हैं ketorol dt के बारे में। तो दोस्तों ये थे इसके कुछ यूजेस जिसके बारे में हमने डिटेल में बात करी है। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं इसके क्या-क्या Side effects हो सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले नंबर पे आता है नोजिया भी हो सकता है आपको, वॉमिटिंग भी हो सकती है, कॉन्स्टिपेशन या फिर डायरिया की भी दिक्कत हो सकती है समटाइम, या फिर आपको गैस्ट्रिक डिस्टर्बेंस की भी दिक्कत हो सकती है, बोले तो गैस भी बन सकती है।
डिजीनेस या फिर ड्राउजीनेस की भी आपको दिक्कत हो सकती है समटाइम। लेकिन अगर आपको ऐसी कोई भी दिक्कत परेशानी लगती है तो आपको इसे बिल्कुल यूज़ नहीं करना है। तुरंत इसका डोज स्टॉप करके अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें और उनके बारे में बताएं कि भाई मुझे ये ये कंडीशन फेस करनी पड़ रही है जिसकी वजह से मुझे प्रॉब्लम हो रही है, जिसकी वजह से डेंटल या फिर जो भी डॉक्टर यूज़ कर रहे हैं वो इनका कोई अल्टरनेट आपको दे सकें। दोस्तों अगर हम इसके प्राइजेस के बारे में बात करते हैं तो प्रॉपर अगर मैं ketorol dt के बारे में बात करूं, डॉक्टर रेड्डी वाले प्रोडक्ट के बारे में, तो ये आपको आठ से नौ रुपये में कहीं भी इजीली पर टैबलेट मिल जाएगी। और हम अगर इसके पत्ते की बात करते हैं तो पंद्रह टैबलेट का इसका जो स्ट्रिप आता है और उसकी जो एमआरपी है वो वन थर्टी थ्री रुपीज़ है। अब आप इसे देख सकते हैं आपके एरिया में कितने में मिलती है, जहां से आपको सस्ता मिलता है आप वहां से ले सकते हैं। तो चलिए इसके कुछ अल्टरनेट्स के बारे में भी बात कर लेते हैं, या फिर आप ketorol dt के अलावा कौन से brands हैं जो आप चूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करने वाले हैं टॉप फाइव ऐसे brands के बारे में जो कि आप इसके अल्टरनेटिवली यूज़ कर सकते हैं। जैसे सबसे पहले नंबर पे अगर मैं देना चाहूँ तो Ketanov Dt आती है, सन फार्मा का प्रोडक्ट है ये, और इसकी कॉस्टिंग आपको आठ रुपये की ही पड़ेगी, आठ रुपये पर टैबलेट ये आपको पड़ेगी। या फिर अगर आपको ये नहीं मिलता है तो आप Ketof DT यूज़ कर सकते हैं जो कि Abbott कंपनी का प्रोडक्ट है और सात रुपये पर टैबलेट आपको ये पड़ेगी। इसके अलावा आप ketorolac ten M G भी यूज़ कर सकते हैं जो कि Micro labs का प्रोडक्ट है और साढ़े छः रुपये समथिंग आपको इसकी कॉस्टिंग पड़ेगी। या फिर आप Leeford का भी यूज़ कर सकते हैं, Ketoford ten M G के नाम से मिल जाएगा आपको और साढ़े चार रुपये की आपको इसकी कॉस्टिंग पड़ेगी। या फिर आप सस्ते में चाहते हैं और बढ़िया प्रोडक्ट चाहते हैं तो अपना मैनकाइंड हमेशा सबसे ऊपर मिलता है आपको, तो Dentaforce DT के नाम से आपको मैनकाइंड की मिल जाएगी जो कि साढ़े चार रुपये की ही टैबलेट आपको पड़ेगी, तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। कंपोजिशन दोस्तों सब में सेम होता है, बस कंपनी के अपने ब्रांड नेम्स होते हैं और उसका ही वो प्राइस आपसे चार्ज करते हैं। तो आप इसमें से कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। दोस्तों आशा करते हैं आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही हो। ऐसी ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं और वीडियोस के साथ में।